नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। माफिया अतीक अहमद के बेटे असद के एनकाउंटर ने सभी को हैरान कर दिया। सभी की नजरें अतीक की गाड़ी पर रहीं, उधर अतीक के बेटे की बाइक पर नौबत आ गई, उसके घर का चिराग बुझ गया। माफिया और उसका परिवार अपने किए का नतीजा भुगत रहा है। खुद अतीक और उसके बाकी के बेटे जेल में हैं, भाई अशरफ भी कैद है, पत्नी शाइस्ता अभी तक फरार है। आपको बता दें कि उमेश पाल की हत्या के बाद से असद फरार चल रहा था। ऐसे में अब इस मामले में अंडरवर्ल्ड डॉन की एंट्री हो गई है। जी हां, असद 24 फरवरी के बाद से ही फरार था। अब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अतीक ने अपने बेटे को छिपाने के लिए अंडरवर्ल्ड डॉन अबु सलेम की मदद ली थी। जी हां, टीवी चैनल्स की रिपोर्ट के मुताबिक अतीक अहमद ने समरवती जेल से बैठे-बैठे ही असद को लेकर तैयारी कर दी। जानकारी के मुताबिक उमेश पाल की हत्या करने के बाद असद और गुलाम प्रयागराज से कानपुर और फिर मेरठ में होते हुए नोएडा पहुंचे। कुछ ही दिन नोएडा में रहने के बाद दोनों अपराधी राजधानी दिल्ली में चले गए। वहां पर एक बड़े नेता ने उनके ठिकाने का इंतजाम करवाया। इसके बाद बरेली जेल से अशरफ की तरफ से निर्देश के बाद असद महाराष्ट्र के नासिक और फिर पुणे की तरफ पहुंच गया। वहां पर अतीक ने अबू सलेम से पहले ही बात कर रखी थी, जिसके गुर्गों ने इनके रुकने का बंदोबस्त किया था। पुलिस और एजेंसियों को भनक लगने पर दोनों वापस दिल्ली आ गए। फिर वहां से दोनों उत्तर प्रदेश आए और झांसी की तरफ चले गए, जो कि अतीक के बेटे का काल बन गया। इसके बाद बरेली जेल से अशरफ की तरफ से निर्देश के बाद असद महाराष्ट्र के नासिक और फिर पुणे की ओर तो चला गया, लेकिन एसटीएफ और उत्तर प्रदेश पुलिस के अनुसार असद और गुलाम ने अतीक को गुजरात से प्रयागराज की तरफ लाए जाने के दौरान झांसी के पास पुलिस सुरक्षा के से चुराकर फरार करने की तैयारी हो रही थी। आज ये कहा जा रहा है पुलिस की ओर से कि असद और गुलाम अतीक को फरार करने की फिराक में थे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। गुरुवार को पुलिस और एसटीएफ टीम ने अतीक के बेटे का एनकाउंटर कर दिया। आज झांसी से प्रयागराज लाकर असद का शव आ, उसके परिजनों को सौंप दिया जाएगा। गौरतलब है कि 1993 मुंबई धमाकों के आरोप में डॉन अबू सलेम की पुर्तगाल से प्रत्यार्पण करने के भारत लाया गया। यहां पर वह 25 साल जेल की सजा काट रहा है। आजमगढ़ के रहने वाले अबू सलेम के संपर्क पूर्वांचल के माफियाओं से भी हैं।
सोचिए किस तरीके से अतीक ने हर वो संभव प्रयास किया कि उसका एक बेटा जो बाहर है, बाकी पूरा परिवार जेल में है, पत्नी फरार है, लेकिन असद को बचाने के लिए अतीक ने हर वो संभव प्रयास किया कि वो अपने बेटे को दुनिया की नजरों से छुपा कर रख सके, जिसके लिए उसने सहारा अंडरवर्ल्ड डॉन का भी लिया। लेकिन नतीजा यही हुआ कि अतीक के बेटे असद का काल उसके सर पर मंडरा रहा था और अतीक का बेटा बरी चढ़ गया। देखा गया किस तरीके से अतीक के बेटे का एनकाउंटर हुआ, जिसके बाद सियासत भी गरमाई। लेकिन अब आप सबकी नजरें जो टिकी हैं वो अतीक के बेटे असद के अब जिस तरीके से जनाजा निकलेगा और उसको दफनाया जाएगा, इस पूरी वारदात पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। देखना ये है कि आखिर कौन-कौन वहां जाता है, कौन-कौन कैद होता है, क्या शाइस्ता परवीन वहां पहुंचती है, खुद को सरेंडर कर देती है। ये सवाल अभी तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहे और देखते रहे India News. धन्यवाद।